यह रड़ोग नाने के लिए 300 ग्राम मैंने पेशन लिया और 300 ग्राम आटा लिया है बूड़ लिया आदा किलो आप कम ज्यादा कर सकते हैं 200 ग्राम मेथी लिये मखाने अल्सी लिया है आप कम ज्यादा कर सकते हैं गोंड लिया है और अल्दी लिया दो चमज इसको रोस्ट कर लेते मेथी को दो से तीन मिट में ड्राय रोस्ट हो जाती है रोस्ट करने से अच्छे से परेश जाती है अब देखे होंगे रोस्ट इसका बॉडर नाल्या मेती का इसमें दूद मिक्स कर देंगे दूद भी मैंने बॉइल कर लिया है तो गरम डालना इसमें इच्छे से मिक्स कर देंगे पाउडर को टीप करने बहुत फाइन पाउडर नहीं बनाया दर दर है इसको डरके रख देंगे दो गंटी के लिए तब तक ये ड्राइफोक्स रोस्ट कर लेते हैं इसमें ड्राइए रोस्ट करें गेनी नाला है मैंने प्राइब अब अब जाएगे तो यह भी रोस्ट हो जाएगी तो यह वी रोस्ट हो जाएगी रोस्टेट भी बिलते है इसमें गी डालें लेगे गी को अच्छे से गरम करना है फिर इसमें गहन डालेंगे गरम गी में डालना चाहिएगों इसमें फूलता नहीं है अब देखे इस तरह सारे में फिलाके डाल दीए अच्छे से फूल नहीं लग गया है थोड़ा इसको इला रहेंगे लाइगी लाइट ब्राउन हो गया है इसको निकाल लेते हैं अब जाने पीस होई अब इसको भी पीस को भी डाल प्राउन के साथ रहें लिए अब बेसम पर इसको चेसे रास्ट करेंगे मीडियम खेंपर पर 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 रहेंगे तो ये तच्छा रह जाएगा और जाएगा इसको मैंने साथ मिनिट तक रोस्ट किया है अब इसमें गी आड़ करते हैं अब इसमें गी अच्छे से मिक्स करने है अब गी में अच्छे से मिक्स कर दिया है अब इसको मीडियम फ्लेम पर 10-15 मिनिट तक भूनेंगे अब देखिए बेसम गी छोड़ने लग गया है अब इसमें अल्दी डाल देंगे इसको भी दो मिनिट पकाएंगे इसके साथ अब यह सारे ड्राइ फूटिस में आड़ कर देते हैं इसके अब इसके साथ ने पर देखिए गार्म गर्मेर आपकर हैं इसके मेटी डाल देंगे अच्छे से पूल गया तो बंदी अब आपकर देखिए लेटेंगे मेथी को भी अच्छे से गी में पकाना है मीरियम प्रेम पे अच्छे से बहुंगी है मेथी भी जोड़ने लगे लगे हैं बढ़ने मिक्सर एड़ लेटें लगे हैं बढ़ने खिली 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 होगी है और अबसे मिक्सर में आड़ कर देंगी सारा मिक्सर इसमें आड़ कर लेते हैं मुसको अच्छे से मिट परेंगे जासनी त्यार कर लेते हैं मिट के तोड़ा सा गीर डालेंगे तो बुट को में चुट तोड़ लिया है लो फ्लेम पे विसको मिक्स करेंगे कि उन्पे किया तो जल जाएगा इसे मेल्ट हो गया फुर्गे रिसको रख दिया था मेरे पानी आड़ कर देंगे थोड़ा सा आजी कटोरी से में कम पानी लिया है मैंने इसको अच्छे से निक्स करते वे इसको पकाएंगे दो से तीन मिनट उसे में ये दो तीन रोतार की जासनी बन जाएगी अच्छे से पकती है चेक कर लें आप इसमें कर लेंगे साथ इसको गरम गरम में डाल लिए इसको पकाएंगे थोड़ा जाके दूट राय हो जाएगी डो फ्लेंट पे अच्छे मिक्सर में ड्राय होने लगें तार पांच मिनट गिस्कुस में अच्छे में पका लेंगे तो भी रैडी है फक्समान के लिए पीस कर दी मैंने प्लेट को मिक्सर ताल देती है अच्छे सेट कर दें इसको अधार बागे वर्फी जो इकवर बने इसके ड्राइफ नूट आप फ्लिए के इसके अगोर्डिंग डाल सकते हैं अच्छे सेट होगी अच्छान से पहने पहले ही लगा दीते करके से अच्छे से पहले ही लगटे झाल झाल